ताजा तकन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आज हम एक ऐसे अधिकारे की बात कर रहे हैं जो आए दिन सुर्खियों में छाया रहता है वो अधिकारी है हुंडी करी जिनके उपर महावितरन के अधिकारियों की जिम्मेदारी है लेकिन अब तक कई ऐसे हाथ से हुए हैं मुम्रा कौसा सील फाटा में जिनका जवाब दार हुंडे करी है लेकिन अपने उपर कुछ लेना नहीं चाहते हैं सरसर सफाई दे कर निकल जाते हैं लेकिन कहां कहां निकलेंगे सफाई देंगे जब ये हुंडे करी MSB की कमान सभाल रहे थे तब से लेकर अब तक ऐसे हाथ से हुए हैं जिनका जिम्मेदार सिर्फ और सिर् से चार लोग जल गए हैं महावित्रण के एकजीटीू इंजिनियर हुंडे करी की लापरवाही से आज ये चार लोग जले हुए हैं अब तक बताया जा रहा है कि MSB में अगर कोई लापरवा है तो वो सबसे बड़ा लापरवा हुंडेकरी को बताया जा रहा है आज जो ट्रांसफार्मर ब्लाश्ट हुआ है उसमें चार लोग जल गए हैं उनका नाम कृष्णन कुमार सोनी 29 वर्षी भारत केदार 43 वर्षी स्वामी मलमारी 24 वर्षी जितेंद्र मुस्कुडे 40 वर्षी है जिनमें दो लोगों की हालत गंभीर बनी हुई है चारों को इलाज के लिए एरियुली के नेशनल बर्न सेंटर में भीजा गया है जब में मिजबी कार्याले पर पत्रकार और आमजनता पहुँची तो हुन्डे करी ने गेट बंद करवा दिया और किसी को अंदर नहीं आनी दिया अब सवाल उड़ता है कि आखिर वहाँ ऐसा क्या राज है जो हुन्डे करी ने रिकॉर्ड ने करने दिया क्या है ऐसा जो छिपा रहे है एक तरह से देखा जाए तो लापरवाह हुन्डे करी मुम्रा की बिजली बेवस्था की इस्थिती खराब करती है आए दिन रास्तों पर केबल जलने से कई लोग घायल हुए है और कई लोगों की मौत भी हो गई है इसके बावजूद हुन्डे करी अपने लापरवाही से बाज नहीं आ रहे है और हुए आज ट्रांसफार्मर ब्लास्ट में चार लोग जल गए हैं जिनकी हालत गंभीर बताई जा रही है क्या हुन्डे करी महा वितरण में बिजली बेवस्था सभालने के लिए बैठे है या फिर सिर्फ पैसे कमाने के लिए आए दिन बिजली गायब रहती है आखिर हुन्डे करी पर किसका हाथ है हुन्डे करी की इस हरकत पर मुम्रा शहर के नेता हुन्डे करी के मुह पर कालिक लगाने वाले थे मगर वो भी अब कही नजर नहीं आ रहे हैं मुम्रा शहर में हुंडे करी के लापरवाही से एलेक्ट्रिक बॉक्स सड़कों पर खुले केबल लोगों को मौत की दावत दे रहे हैं और हुंडे करी मुम्रा की जनता से खिलवाल कर रहा है एक्जिट्वे इंजिनियर हुंडे करी ने जब से मुम्बरा का चार संभाला है तभी से शहर में विजली 8-8 घंटा गायब रहती है यही नहीं सड़कों पर खुले हुए केबल और खुले हुए एलेक्ट्रिक बॉक्स यूँ ही पड़े रहते हैं जिसकी वजह से मुम्बरा शहर के जनता की जान के साथ हुंडे करी खिलवाल कर रहा है तमाम ख़बरों को जानने के लिए देखते रहिए प्रहाटेम्स